जियोतिका के आते ही सिस्टर रूबीना दिलेक को जाननी है बाहर की सारी अपडेट्स बिग बॉस से जुड़ी हर खबर के लिए उन्होंने अपना रिपोर्टर जो है वो तैनात कर दिया है और वो रिपोर्टर और कोई नहीं बलकि उनकी सिस्टर जियोतिका है जी हाँ अब किस तरह रूबीना बाहर के सारे पॉइंट अफ यूज और गेम से रिलेटिड सारी इंफोर्मेशन निकाल रही है जोतिका के तुरू आईए हम आपको बताते हैं तो हुआ कुछ ऐसा कि बाहर जो ये हम सारे टास्क परफॉर्म करते हैं उनमें सबसे ज्यादा अच्छा पफॉर्मर कौन लगता है सबसे ज्यादा स्टॉंग किसकी परफॉर्मन्स होती है टास्क में तो तब जोतिका अपने रिव्यूज जो है उपिनियंस देना शुरू करती हैं शुरूवात में तो वो कहती है कि मुझे बहुत पुराने टास्क के बारे में तो याद नहीं लेकिन रिसेंटली जो साइक must की band बजा दी अच्छा ये हुआ कि किसी एक टीम ने अगर कुछ नहीं किया तो दूसरी टीम ने अटलीस कुछ तो construct किया जहां अली की टीम डिस्ट्रक करने पर तुली थी आप लोगों ने at least कुछ तो construct किया तो वो बात अच्छी हो गई लेकिन यहाँ पर जोतिका इसके बाद ये भी कहती है कि ज्यादतर टास्क में performance 50-50 ही रहा है बहुत ज्यादा मज़ा नहीं आया ज्यादतर टास्क को देखने में क्योंकि टास्क में आप लोगों का performance मतलब उसकी understanding ही गलत हो जाती थी तो बहुत कम टास्क ऐसे हैं जिसमें performance बहुत अच्छी हुई है तो इस तरह से रुबीना जोतिका से बाहर के लोग क्या सोचते हैं टास्क के बारे में ओडियंस को किस तरह से सब कुछ नजर आ रहा है उसकी information निकालने की कोशिश कर रही थी और जोतिका भी जो है अपनी बहन को इसमें साथ दे रही थी और उन्हें बता रही थी कि किस तरह से बाहर टास्क को और सब के performances को conceive क्या परसीव किया जा रहा है आप देखते रहे ये फिल्म विंडो क्योंकि लाइफ फीट पर बनी हूँ मैं और हर लेटिस्ट अपडेट आपके लिए लेकर आ रही हूँ देखते रहे ये फिल्म विंडो मैं हूँ नित्यानशी